Hello everyone, I am Jyoti Jha, welcome to YouTube channel. और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel NCERT the mind. आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ class 1 की Hindi बुक Chapter 1 jhula, जो कि एक Hindi की कविता है। तो आपका ये कविता स्टार्ट करने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए अब ये कविता स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये है झूला। अम्मा आज लगा दे झूला, इस झूले पर मैं झूलूंगा, इस पर चढ़कर ऊपर बढ़कर आसमान को मैं छू लूँगा। झूला झूल रही है डाली, झूल रहा है पत्ता पत्ता, इस झूले पर बड़ा मज़ा है, चल दिल्ली ले चल कलकत्ता। झूल रही नीचे की धरती, उड़ चल उड़ चल उड़ चल उड़ चल, बरस रहा है Rimjhim Rimjhim, उड़ कर मैं लूटूं दल बादल। तो चलिए बच्चों, ये कविता हो चुका है और अब इसका एक्सरसाइज बनाते हैं आगे। क्या है? झूले ही झूले। तो देखिए, बताओ इनमें किन चीज़ों पर तुम झूले की तरह झूल सकते हो। तो बच्चों ये सारा देखिए, टायर है, फाटक, दरी, झाड़ू, डाली, मेज़, अलमारी और ये पैर वाला झूला। तो आप बताइए, इन सारे बच्चों को होता है कि ये सारे झूले में झूले में बहुत मज़ा आता है। तो आप बताइए कि आपको इनमें से किस पे झूलने में मज़ा आता है। मैं डैश पर झूलने में मज़ा, मुझे डैश पर झूलने में मज़ा आता है। तो आप, आपको किस में झूलने में मज़ा आता है आप लिख सकते हैं। जैसे कि आपको अगर, हम्म, अलमारी में, आप अलमारी लिख सकते हैं, अलमारी में झूलने में मज़ा आता है। अब फाटक में झूलने में मज़ा आता है, है ना। किसी को झाड़ू लेके झूलने में मज़ा आता है। ठीक है, आपको जिसमें भी मज़ा आता है झूले में आप उसे लिख सकते हैं इसमें। तुम इन झूलों पर भी झूले होगे। इन झूलों को तुमने कहाँ कहाँ देखा है? मेला, स्कूल, पार्क, ये सारे झूले हैं ना। तो आप इन झूलों को कहाँ कहाँ आपने देखा है? तो आप ऐसे लिख सकते हैं कि ये झूला जैसे ये वाला है तो इस टाइप का झूला आप मेला में देखते हैं।
मेला। और ये वाला स्कूल में इस टाइप का आप स्कूल में भी देखते हैं लगा रहता है, इस टाइप का पार्क में लगा रहता है। तो इस टाइप का भी मेला में रहता है ना। आप जैसा झूला आप कहाँ कहाँ देखते हैं घर में, इस टाइप का ये वाला घर में भी हम लोग लगा के झूलते हैं अपने पेड़ में। तो इस तरह से आपको लिखना है। झूले से सुहानी को क्या-क्या दिख रहा होगा। तो जब आप झूले में बैठते हैं तो झूले से क्या-क्या दिखता है। तो और सुहानी को मैंने पढ़ा है पोएम में कि क्या-क्या दिख रहा होगा। झूले में बैठते हैं तो दूर-दूर की बहुत सारी नदी, तालाब, जानवर, पशु, पक्षी, आदमी जो भी है आपको झूले से इतने सारे चीज़ दिखते हैं। चलिए ये सब हो चुका है। अब इसमें मिलाना है, मिलाओ ठेला, झूला, पेड़, गठरी। अब इनमें से आपको मैचिंग करनी है। तो इसमें से ये गठरी है, ये गठरी इधर है, ये पेड़, यहाँ पे पेड़ है, और ये झूला है और ये ठेला है, इसमें मिलाना है। ठीक है, अब खाली जगह भरो और फिर छुपने की इन जगहों पर बच्चों के चित्र बनाओ। अब देखिए पेड़ के पीछे है ना, जैसे एक दिया हुआ है कि पेड़ के पीछे आप कहाँ छिप सकते हैं। जब भी आप पकड़म पकड़ाई खेलते हैं कभी भी, तो आप अपने दोस्तों के साथ तो कहाँ पेड़ के पीछे छिपते हैं। ये देखिए पेड़ दिया हुआ है। उसके बाद टेबल, टेबल के नीचे आप छिपते हैं, टेबल के नीचे। उसके बाद है ये चारपाई है, चारपाई के नीचे भी, चारपाई के नीचे आप छिपते हैं। फिर ये है, ये क्या है, झाड़ी, झाड़ी के पीछे भी छिपते हैं हम लोग जब भी खेलते हैं पकड़म पकड़ाई। तो चलिए ये सब बना लेना है। अब आगे पकड़न पकड़ाई, इसमें भी पकड़न पकड़ाई बस मैचिंग करना है। उसके साथ में ये मछली है, मछली के साथ आपको ऐसे करके मिलाना है। अलमारी है और से अलमारी, अनार जो भी है मैचिंग करनी है इसमें भी। और से अनार होता है और से अलमारी भी होता है। ये, ये मछली है जैसे मिल गया। उसके बाद नौ से नाव होता है, नौ से नल होता है, है ना। ये सारी चीज़ को और यह नीचे लिखना है। यहाँ मछली दो बार लिखा गया है, इस चीज़ का नाम भी तुमने दो बार लिखा है। तो इस तरह से ये हो गया बच्चों। अब आपको कैसा लगा ये कविता सुन के आप कमेंट में ज़रूर बताइए। तब तक के लिए tata, bye bye, take care and thanks to watch my video.